Audio Jungle. Audio Jungle.
Hello friends, कैसे हैं आप सब लोग। सो आज हम लोग ayurveda में swasthavritta के अंतर्गत naturopathy मतलब कि निसर्गोपचार चिकित्सा के बारे में डिस्कस करेंगे। तो naturopathy दो तरह से बना है, नेचुरो और पैथी। तो naturopathy का अर्थ है जो प्राकृतिक चिकित्सा है, प्राकृतिक सो जो प्रकृति के द्वारा जो चिकित्सा की जाती है उसे naturopathy कहते हैं। ठीक है, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग इसके इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, निसर्गोपचार का इतिहास क्या होता है इसके बारे में देखेंगे। पाश्चात्य देशों में प्राकृतिक चिकित्सा मतलब कि जो वेस्टर्न देश हैं, ठीक है, फॉरेन्स में, वहाँ पे naturopathy किस तरह से प्रयोग की जाती है उसके बारे में देखेंगे। प्राकृतिक चिकित्सा का दर्शन मतलब कि फिलोसफी ऑफ naturopathy उसके बारे में जानेंगे। फिर इसके बाद बेसिक कैरेक्टर ऑफ naturopathy मतलब कि प्राकृतिक चिकित्सा के आधारभूत विशेषताएं क्या हैं उसके बारे में देखेंगे। प्रिंसिपल ऑफ naturopathy मतलब प्राकृतिक चिकित्सा के सिद्धांत क्या हैं। फिर प्राकृतिक चिकित्सा का उद्देश्य मतलब कि इसका एम ऑफ naturopathy क्या है। फिर उसके बाद आरोग्यता प्राप्त करने के पंचशील मतलब पंचशील ऑफ हेल्थ उसके बारे में डिस्कस करेंगे। फिर naturopathy में पंच महाभूत सिद्धांत किस प्रकार से सिद्ध होता है, किस प्रकार से संबंध रखता है उसके बारे में जानेंगे। ठीक है, ayurveda और निसर्गोपचार में क्या संबंध है इसके बारे में विस्तार से डिस्कस करेंगे। और वर्तमान काल में naturopathy या निसर्गोपचार का क्या महत्व है इसके बारे में भी विस्तार से डिस्कस करेंगे। सो, अगर आपने वीडियो को आगे देखने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आप हमें फेसबुक और Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं जिसमें आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं निसर्गोपचार naturopathy की परिभाषा क्या है। ठीक है, तो वह चिकित्सा पद्धति जिसमें रोगी की चिकित्सा व स्वास्थ्य संवर्धन, ठीक है, मतलब इम्यूनिटी बढ़ाना, इम्यूनिटी को इम्यूनिटी को बनाए रखना, ऐसी क्रियाएं प्राकृतिक संसाधनों द्वारा की जाती हैं उसे प्राकृतिक चिकित्सा कहते हैं। मतलब कि प्राकृतिक संसाधनों को यूज़ करते हुए रोगों की चिकित्सा और स्वास्थ्य संवर्धन जैसी क्रियाएं की जाती हैं जिसमें उसे प्राकृतिक चिकित्सा कहते हैं। ठीक, यह एक कला, एक अभ्यास, एक विज्ञान और या एक दर्शन है जो प्राकृतिक व आध्यात्मिक नियमों का उपयोग स्वास्थ्य के रखरखाव, पुनर्प्राप्ति तथा रोगों के उपचार के लिए करती है। तो इस चिकित्सा में प्राकृतिक को एक कला भी माना गया है, एक अभ्यास भी माना गया है, एक विज्ञान और एक दर्शन के रूप में भी देखा जाता है। प्राकृतिक चिकित्सा एक औषध विहीन उपचार पद्धति है। यह एक उपचार पद्धति तक ही सीमित नहीं है, ठीक है। कहना चाहिए कि यह एक जीवन शैली मतलब lifestyle है जिसको अपनाकर आलू आरोग्य का लाभ स्वतः ही प्राप्त हो जाता है, ठीक। सो ये हो गई परिभाषा। इसके बाद देखते हैं फिर निसर्गोपचार के पर्याय, ठीक है। naturopathy को और किन किन नामों से जाना जाता है। तो पहला नाम है नैसर्गिक चिकित्सा, इसको भी निसर्गोपचार कहते हैं, naturopathy कहते हैं। दूसरा निसर्गोपचार है ही। प्रकृतोपचार मतलब प्रकृति के द्वारा उपचार करने को भी इस नाम से जाना जाता है। कुदरती इलाज, स्वाभाविक चिकित्सा, नेचर केयर, naturopathy या नेचुरोथेरेपी, इनको इन सब नामों से न जाना जाता है। अलग-अलग जगह पे अलग-अलग नामों से उल्लेख आया है, तो कुछ ये नाम दिए हुए हैं। फिर इसके बाद देखते हैं निसर्गोपचार का इतिहास। निसर्गोपचार का इतिहास, ठीक है। सो अगर इतिहास की बात की जाए तो प्राकृतिक चिकित्सा का इतिहास उतना ही पुराना है जितना हमारी प्रकृति का निर्माण। इसका वर्णन हमारे वैदिक व पौराणिक ग्रंथों में भी मिलता है। कुछ श्लोक हैं, आवात वाही भेषजम विवात वही यद्रपः त्वम हम विश्व भेजसा देवानाम दूत ईयसे। ये ऋग्वेद का श्लोक है जिसका अर्थ है, हे वायु औषध यह ला रोगों को पैदा करने वाले जो दोष हैं उन्हें दूर कर। हे संपूर्ण रोगों की औषध मतलब कि मेडिसिन ऑफ ऑल डिजीजेस, तू देवता का दूध बनकर बहता है। इसके बाद एक और श्लोक देता है, ये ऋग्वेद का नहीं है, ये श्लोक यजुर्वेद का है। क्या बोलते हैं कि तनुपा अग्नि असित्वं मे पाहि आयुर्दा अग्ने अस्यार मर्दहि अग्ने यन्मे उन्मम तन्मम आप्रण। ठीक है, इसका अर्थ है हे अग्नि, तुम शरीर की रक्षा करने वाले हो, मेरे शरीर को पुष्ट करो, तुम आयु को देने वाले हो, मुझे पूर्ण करो या मुझे पूर्ण आयु कर दो, मेरे शारीरिक स्वास्थ्य में जो भी न्यून है उसे पूरा कर दो। सो ये कुछ श्लोक हैं जो वेदों से लिए गए हैं। इससे यह सिद्ध होता है कि जो इसका इतिहास है वो वैदिक काल से ही चला आ रहा है। इसी तरह पंच महाभूत से शरीर स्वास्थ्य की कामना करने अनेक उदाहरण हमारे वेदों में मिलते हैं। जैसे पुराण काल की बात की जाए तो राजा दिलीप के दुग्ध दुग्ध कल्प एवं फल सेवन वाला राजा दशरथ की रानियों को फल कल्प द्वारा संतान की प्राप्ति का प्रसंग है, ठीक है। और उस समय उपवास सभी रोगों की उत्तम चिकित्सा भी माना जाता था, ठीक। तो वहाँ से उपवास चिकित्सा का वर्णन हो गया है, ठीक है। रावण के समय जड़ी बूटियों का औषध के रूप में प्रयोग होने लगा था, ठीक। महावग्ग नामक बौद्ध ग्रंथ में लिखा है कि एक बार भगवान बुद्ध श्रावस्ती नगर से राजगृह जाते हुए कलंत निवाद नामक संघ में रुके। वहां एक बौद्ध भिक्षु को सर्प ने काट लिया। भगवान बुद्ध ने विष के नाश के लिए चिकनी मिट्टी, गोबर, मूत्र और राख का प्रयोग करने के लिए कहा, ठीक है। सो यहाँ पे भी जो नेचर के द्वारा आ, जो भी रिसोर्सेज प्राप्त हुए उसके द्वारा चिकित्सा की गई। ठीक है, इसी प्रकार एक अन्य भिक्षु पिलीद वक के बीमार हो जाने पर भगवान बुद्ध ने भाप स्नान व जल स्नान की सलाह दी। ठीक है, सो भाप स्नान या जल स्नान, तो जल स्नान हाइड्रोथेरेपी के अंतर्गत आता है, तो उसके बारे में वर्णन किया। मोहनजोदाड़ो में प्राप्त बृहत सर्वसुलभ स्नानागार जिसमें गर्म व ठंडे पानी दोनों प्रकार के स्नान का प्रबंध था, सो यह सब दर्शाता है कि उस समय जल चिकित्सा का विशेष स्थान था। ayurveda में प्राकृतिक कारण जो कि सभी प्राणियों में समान है, ठीक है, जैसे वायु, उदक, देश व काल, ये हैं ayurveda में प्राकृतिक कारण। ठीक है, उसमें विकृति उत्पन्न होने से विकारों की उत्पत्ति बताई है और जो जन्मध्वंस का कारण भी बनती है। इसके अतिरिक्त देखा जाए तो पंच महाभूतों के चिकित्सकीय उपयोगों के अनेक उदाहरण ayurveda संहिताओं में मिलते हैं। आकाश तत्व के रूप में लंघन, उपवास का वर्णन तथा सूर्य चिकित्सा का वर्णन आतप सेवन के रूप में अनेक जगह पे ayurveda में प्राप्त होता। और अगर इसी के साथ देखा जाए तो इसके अतिरिक्त ayurveda की भेषज निर्माण की पंचविध कषाय कल्पना द्रव के पंचभौतिक गुण को आधार लेकर बनाई गई है। ठीक, भारत में वर्तमान शताब्दी में प्राकृतिक चिकित्सा को नया जीवन देने का श्रेय राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को जाता है। ठीक, उन्होंने भारत में प्राकृतिक चिकित्सा का जनक भी कहा जाता है। ठीक, सो ये क्वेश्चन एमसीक्यू के हिसाब से भी आ जाता है कभी-कभी, सो इस पर ध्यान दीजिएगा। गांधी जी के प्रयासों से प्रभावित होकर अनेक प्राकृतिक चिकित्सकों ने प्राकृतिक चिकित्सा का प्रचार व प्रसार का कार्य प्रारंभ किया और उसमें प्रमुख doctor Lakshmi Narayan Chaudhary, doctor Janaki Sharan Sharma, doctor Mahavir Prasad Poddar, doctor Ganga Prasad Gaur व डॉक्टर विट्ठल दास मोदी आदि आते हैं। सो ये हो गया naturopathy का इतिहास। फिर इसके बाद देखते हैं पाश्चात्य देशों में प्राकृतिक चिकित्सा, मतलब कि जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं उसमें प्राकृतिक चिकित्सा कैसे रखी गई। तो पाश्चात्य देशों में प्राकृतिक चिकित्सा ईसा से कई सौ वर्ष पूर्व हिप्पोक्रेटिस, जिसको प्राकृतिक चिकित्सा का जनक कहा जाता है, अपने रोगियों को सूर्य स्नान करवाते थे और उसके बाद 18वीं शताब्दी के मध्य से प्राकृतिक चिकित्सा का पुनरुत्थान शुरू हुआ, जिसमें निम्न प्राकृतिक चिकित्सकों का योगदान रहा। तो किन किन का योगदान रहा आज देखते हैं। तो सबसे पहले जो योगदान रहा वो है डॉक्टर जेम्स क्यूरी व सर जॉन फ्लॉयर। ठीक है, यह दोनों जल चिकित्सक थे, मतलब हाइड्रोथेरेपिस्ट थे। डॉक्टर जेम्स क्यूरी ने सन 1717 में जल चिकित्सा संबंधी पुस्तक पुस्तक प्रकाशित करवाई थी। ठीक, एक है विंसेंस प्रिस्नीस। ठीक है, इन्होंने आधुनिक प्राकृतिक चिकित्सा प्रणाली प्रणाली का जनक माना जाता है। तो ये कुछ नाम है जो आपको A M O, A I P G T जैसी चिकित्सा वो एग्जाम्स में कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं। सो ये आप देख सकते हैं। फिर इसके बाद देखते हैं और कौन-कौन से नाम है।
तो जैसे जोहान्स स्क्रॉथ, ठीक है, इनकी चिकित्सा प्राण, प्रणाली को स्क्रॉथ चिकित्सा के नाम से जाना जाता है और विंसेंट प्रीस्नीज के बारे में जान ही चुके हैं हम लोग। फिर इसके बाद देखते हैं और कौन से नाम है। तो आर्नोल्ड रिकली, ये बहुत ही फेमस नाम है, ठीक है। इन्होंने 1848 में ऑस्ट्रेलिया में धूप व वायु का सैनिटेरियम स्थापित किया, जो पहला प्रकार प्राकृतिक चिकित्सा भवन। लुई कुने, ये भी एक बहुत ही ज़्यादा naturopathy में प्रसिद्ध नाम है, या प्राकृतिक चिकित्सा के सबसे बड़े आचार्य माने जाते हैं। प्राकृतिक चिकित्सा का दूसरा नाम कूने चिकित्सा प्रणाली भी है। तो यहाँ पे एक और जो सिनोनिम आता है वो कूने चिकित्सा कही जाती है, ठीक। इसके बाद देखते हैं एडोल्फ जुस्ट, तो यह मिट्टी चिकित्सक थे। इनकी पुस्तक रिटर्न ऑफ नेचर मतलब कि बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है, संसार में प्रसिद्ध है। इसके बाद डॉक्टर ईसाई जोनिक्स, आधुनिक युग में डॉक्टर ईसाई जोनिक्स अमेरिका में 1788 में प्राकृतिक चिकित्सा का उपयोग प्रारंभ किया था। और इसके अतिरिक्त बहुत से प्राकृतिक चिकित्सक हैं, जैसे Heinrich Lehmann, Heinrich Henry Lindlahr, Benedict Lust, Danseville आदि पश्चात देशों में प्राकृतिक चिकित्सा विज्ञान का प्रचार प्रसार व विकास किया इन्होंने, ठीक। अब इसके बाद देखते हैं प्राकृतिक चिकित्सा का दर्शन, मतलब फिलोसफी ऑफ naturopathy क्या कहती है। तो बताते हैं कि रोग मानव जीवित मानव जनित है, पाप का परिणाम नहीं, ठीक है। मतलब कि रोग जो है वो मानव के द्वारा ही उत्पन्न होता है, उसके द्वारा किसी पाप से उत्पन्न नहीं होता, असे अतः उसे दूर करने का प्रयत्न करना चाहिए, ठीक है। मतलब कि इसको कम करने का, उससे दूर हटने का व्यक्ति को प्रयत्न करना चाहिए। सभी रोगों की उत्पत्ति प्राकृतिक नियमों के उल्लंघन से ही होती है, ठीक। कहते हैं कि जो भी प्राकृतिक नियम है, जब उनमें हेरा फेरी व्यक्ति करता है तभी विभिन्न प्रकार के रोग उत्पन्न होते हैं, ठीक। तीसरा पॉइंट क्या है, जब शरीर में अधिक मल, दूषित पदार्थ व विषाक्त द्रव एकत्र हो जाते हैं तो रोग प्रकट होता है। जब अधिक मल हो जाता है या पदार्थ जो शरीर के हैं वो दूषित हो जाते हैं या विषाक्त द्रव एकत्रित हो जाता है तो रोग प्रकट होता है, ठीक। शरीर में जीवनी शक्ति होती है जो सदैव शरीर के कल्याण के लिए तत्पर रहती है, ठीक। तो यहाँ पे जीवनी शक्ति से इन्होंने इम्यूनिटी को कोरिलेट किया होगा, ठीक है। साधारण रोग प्रकृति की शोधक एवं रोग मुक्त करने की प्रक्रिया के द्योतक हैं। शरीर की जीवनी शक्ति रोगमुक्त करने की प्रक्रिया में तभी असफलता होती है जब इसकी शक्ति बहुत क्षीण हो जाती है या शरीर में विजातीय तत्वों की अधिकता हो जाती है। जब शरीर है वो रोगमुक्त, खुद को पहले तो रोगमुक्त करने की कोशिश करता है और यह तब असफल होती है जब शरीर की शक्ति बहुत क्षीण हो जाती है या फिर जो विजातीय तत्व हैं, फॉरेन फैक्टर्स हैं, उनकी मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। आजकल के समय में आधुनिक जीवन शैली के कारण भी भयंकर रोगों की उत्पत्ति होती है। संपूर्ण शरीर पूर्णतः कार्य करता है, अतः उपचार एक अंग का ना होकर संपूर्ण शरीर का भी होना चाहिए। उन्होंने कहा कि एक अंग का नहीं करके संपूर्ण शरीर का इलाज करना चाहिए। और उन्होंने ये भी कहा कि अगर रोगी को निरोगी रहना है, व्यक्ति को निरोगी रहना है, तो उसके लिए निरोगी मन का होना अत्यंत ही आवश्यक है। तो इन्होंने भी मन, इन्होंने यहाँ पे मन पे ध्यान दिया है। फिर इसके बाद देखते हैं प्राकृतिक चिकित्सा की आधारभूत विशेषताएं, ठीक है, मतलब बेसिक कैरेक्टर ऑफ naturopathy ये क्या है, ठीक है। तो इसमें क्या है, प्रकृति स्वयं चिकित्सक है, ठीक है। सो naturopathy में प्रकृति को ही चिकित्सक माना गया है, ठीक। रोग की उत्पत्ति का कारण प्रकृति के कार्यों में बाधा उत्पन्न करना है। जब प्रकृति के जो नॉर्मल कार्य हैं, शरीर में जो नॉर्मल कार्य करती है प्रकृति, जब इनमें किसी प्रकार की बाधा उत्पन्न होती तभी शरीर में रोग की उत्पत्ति होती है। मानव स्वयं रोग के लिए उत्तरदायी है और रोग का कारण कीटाणु नहीं है, ठीक है। सो यहाँ पे रोग का कारण कीटाणु नहीं माना गया है, मानव को माना गया। मतलब कि व्यक्ति जब नॉर्मल रूप से प्रकृति को अपने अंदर कार्य करने नहीं देगा तो उससे जो उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता है उसका घटेगी, जिससे कीटाणु अपने आप ही बढ़ेंगे। तो इन्होंने कीटाणु को ना मान करके यहाँ पे मानव को रोग के लिए उत्तरदायी माना है। सभी रोगों का कारण शरीर में एकत्रित विजातीय तत्व, मतलब फॉरेन जो टॉक्सिक पदार्थ होते हैं उनको माना है, ठीक है। प्राकृतिक चिकित्सक शरीर की प्राकृतिक शक्ति की कार्य क्षमता को बढ़ाने में सहायता करता है। जो नेचुरल naturopathy का जो चिकित्सक है वो जो शरीर की प्राकृतिक शक्ति है, जो नेचुरल शक्ति है, उसकी कार्य क्षमता को बढ़ाने में सहायता करता है। प्राकृतिक चिकित्सक किसी रोग की ना होकर पूरे शरीर की चिकित्सा होती है। प्राकृतिक naturopathy में किसी एक रोग की चिकित्सा ना होने होती तो होकर के पूरे शरीर की चिकित्सा होती है। मतलब जो रोग है वो तो ठीक ही हो रहा है, उसके साथ साथ जो इम्यूनिटी है और जो प्राकृतिक शक्ति शक्ति की कार्य क्षमता, ये सब चीज़ें भी बढ़ती रहती हैं। प्राकृतिक चिकित्सा एक कला के साथ साथ एक विज्ञान भी है, ठीक है। इसको एक टेक्निक, एक कला तो माना ही गया है, इसके साथ साथ इसको साइंस की भी उपाधि दी गई है। प्राकृतिक चिकित्सा प्रभावपूर्णता, रोगी के सहयोग तथा मनोतत्परता पर आश्रित रहती है। से हो गया प्राकृतिक चिकित्सा के आधारभूत विशेषताएं। फिर इसके बाद देखते हैं सिद्धांत, ठीक है, मतलब प्रिंसिपल ऑफ naturopathy. तो सभी रोगों का कारण एक है, शरीर में विजातीय द्रव्यों का संचरण, ठीक है। तो जो टॉक्सिक पदार्थ हैं जब वो शरीर में संचरण करते हैं तभी रोगों की उत्पत्ति होती है। प्रकृति सदैव प्राणी का हित सोचती है, अर्थात रोग मित्र हैं, शत्रु नहीं। सो प्रकृति हमेशा प्राणी का हित सोचती है, ठीक।
तो इससे ये सिद्ध होता है कि जो प्रकृति है वो हमेशा बॉडी के लिए अच्छा सोचती है, ठीक है। तो जब इसमें किसी प्रकार का ऊंच नीच हो जाती है तो रोग उत्पन्न होते हैं, जिससे ये पता चलता है जो प्राकृतिक तत्व हैं शरीर में उनमें किसी प्रकार की बाधा आ रही है। तो अगर इस हिसाब से देखा जाए तो रोगों से हमें पता चलता है कि शरीर में प्राकृतिक तत्वों की जो सामान्य मात्रा है उसमें उतार चढ़ाव हुआ है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो रोग हमारे मित्र हैं, शत्रु नहीं, ये शायद बताने की कोशिश की गई है। फिर इसके बाद देखते हैं शरीर में स्वयं शक्ति होती है जो सामान्य स्वास्थ्य के लिए उत्तरदायी है, ठीक है। शरीर की खुद की शक्ति होती है जो नॉर्मल हेल्थ के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। चिकित्सक चिकित्सा करता है, प्रकृति रोग मुक्त करती है। जो चिकित्सक है वो चिकित्सा करता है, ठीक है, वही वो ठीक करता है, लेकिन जो रोगों से मुक्ति है, जो मेन काम है, वो प्रकृति के द्वारा ही होता है। सो ये हो गया इसका सिद्धांत। फिर इसके बाद देखते हैं उद्देश्य, मतलब कि एम ऑफ naturopathy. तो प्राकृतिक चिकित्सा एक चिकित्सा पद्धति होने के साथ साथ एक स्वस्थ पूर्ण जीवन व्यतीत करने की कला या स्वस्थ जीवन शैली है। इसका मुख्य उद्देश्य समाज तक रोगों की उत्पत्ति का कारण, प्राकृतिक तरीके में उनसे उनसे बचने का उपाय व उनकी चिकि-, उन, उनकी चिकित्सा पहुंचाना या समाज को शिक्षित करना है। तो अधिकांशतः रोगों का कारण अस्वस्थ जीवन शैली व रोगों व चिकित्सा की अपूर्ण जानकारी होती है। और यह एक प्रमाणिक तथ्य है कि जब तक समाज को स्वस्थ के संबंध में शिक्षित नहीं किया जाएगा तब तक रोग से मुक्ति पाना असंभव है। तो प्राकृतिक चिकित्सा दोषपूर्ण एवं हानिकारक दिनचर्या का त्याग कर स्वस्थ दिनचर्या को अपान-, अपनाने की ओर समाज को प्रेरित करती है और तथा रोगों के प्रति शिक्षित करती है, ठीक है। तो इसी प्रकार इनके कुछ प्रमुख उद्देश्य हैं। पहला उद्देश्य क्या है कि स्वस्थ जीवन शैली के प्रति समाज को जागरूक करना, प्राकृतिक आहार के लाभ को समाज में प्रचारित करना, सकारात्मक मनोवृत्ति अपनाने की ओर ध्यान केंद्रित करना, रोगों का कारण व रोकथाम के प्रति समाज को शिक्षित करना, रोग प्रतिरोधक क्षमता व जीवनी शक्ति को सबल बनाना, रोगग्रस्त व्यक्तियों का प्राकृतिक विधियों से उपचार करना, रोगी के पुनर्स्थापन के लिए चिकित्सकीय, सामाजिक, शैक्षिक व व्यावसायिक सभी प्रकार की सुविधा उपलब्ध कराना। मतलब कि जितने भी रिसोर्सेज हैं पॉसिबल हैं उन सभी रिसोर्सेज को रोगी के लिए प-, उपलब्ध कराना चाहिए, ठीक। सो ये हो गया एम या उद्देश्य ऑफ naturopathy. फिर इसके बाद देखते हैं आरोग्यता प्राप्त करने के पंचशील, ठीक है, जो पंचशील ऑफ हेल्थ हैं उसके बारे में। तो पहला है सात्विक भोजन, ठीक है, सात्विक भोजन करना चाहिए। उपयुक्त श्रम, ठीक है, ना अधिक ना कम श्रम, ठीक है, उपयुक्त करना चाहिए जितना शरीर के लिए लाभकारी है। गहरी नींद, ठीक है, अच्छी नींद लेनी चाहिए। स्वच्छता, हाइजीन मेंटेन रखना चाहिए और मन शांत रखना चाहिए, ठीक। सो ये हो गया सात्विक भोजन, उपयुक्त श्रम, गहरी नींद, स्वच्छता और मन शांत रखना, ये आरोग्य प्राप्त करने के पंचशील हैं। फिर इसके बाद देखते हैं naturopathy के अंतर्गत पंच महाभूत सिद्धांत, ठीक है। तो सृष्टि की रचना पंच महाभूतों से हुई है, इन्हीं पंच तत्वों से मानव शरीर भी बना हुआ है। और वेदों में कहा भी गया है, यथा पिंडे तथा ब्रह्मांडे, अर्थात जैसे सूक्ष्म स्थिति वैसे ही वृद्धि स्थिति होती है, ठीक है। तो सृष्टि में सर्वप्रथम आकाश की उत्पत्ति हुई, आकाश से वायु, वायु से अग्नि, अग्नि से जल और जल से अंत में पृथ्वी की उत्पत्ति हुई। पृथ्वी से पेड़ पौधे, पेड़ पौधों से भोजन, भोजन से शक्ति व शक्ति से मानव की उत्पत्ति हुई। सृष्टि में सब कुछ इन पांच तत्वों का ही प्रसार है। वस्तुओं का परिवर्तन, उत्पत्ति, विकास तथा विनाश इन तत्वों में परिवर्तन से ही होता है और शारीरिक अस्वस्थता भी इन्हीं के असंतुलन के कारण ही उत्पन्न होती है। यदि इस असंतुलन को संतुलित बनाए रखा जाए और शरीर स्वस्थ व निरोगी बना रह सकता है। अनियमित दिनचर्या व आहार विहार की असावधानी के कारण तत्वों का नियत प्रमाण घटता बढ़ता है, फलस्वरूप रोग उत्पन्न होते हैं। मानव शरीर या मानव रोगों के उपचार के लिए यह जानना आवश्यक है कि शरीर के किस अंग में कौन सा महाभूत अधिक सक्रिय है। तो मनुष्य को अपने शरीर को स्वस्थ बनाए रखने के लिए अपनी दिनचर्या में जो भी तत्व हैं, ठीक है, naturopathy के अंतर्गत इनको संतुलित मात्रा में ग्रहण करने का प्रयास करना। सो आकाश तत्व से बात की जाए तो आकाश तत्व की प्राप्ति उपवास से कर सकते हैं। वायु तत्व की प्राप्ति प्रातःकाल टहलने या प्राणायाम के द्वारा कर सकते हैं। जल तत्व की प्राप्ति एनीमा, जल नेति, संपूर्ण शरीर का शीतल जल से स्नान करने से कर सकते हैं, ठीक। अग्नि तत्व की प्राप्ति प्रातःकाल धूप स्नान लेने से कर सकते हैं, ठीक है। पृथ्वी तत्व की प्राप्ति प्रातः नंगे पर मिट्टी पर टहलने से की जा सकती है, ठीक। सो ये हो गया naturopathy का पंचमहाभूत सिद्धांत, ठीक है। फिर इसके बाद देखते हैं, फिर इसके बाद देखते हैं ayurveda एवं निसर्गोपचार में संबंध। तो ayurveda व निसर्गोपचार में सिद्धांतों की दृष्टि से काफ़ी समानताएं हैं। जैसे निसर्गोपचार में माना जाता है कि भोजन का पाचन ठीक से ना होने के कारण उत्पाद उत्पन्न विजातीय द्रव्य शरीर में एकत्र होकर रोग उत्पन्न करते हैं, और ऐसा ही सिद्धांत ayurveda में भी मिलता है। तो भोजन को जो आ, भोजन पाचन की प्रक्रिया में बाधा है, ये दोनों चीज़ें, और उससे जो रोग की उत्पत्ति होती है, तो ये दोनों चीज़ें निसर्गोपचार और ayurveda में दोनों में माना है। निसर्गोपचार में माना जाता है कि दूषित जीवन शैली के कारण भयंकर रोगों की उत्पत्ति होती है। ayurveda में भी दिनचर्या का वर्णन है, तो दिनचर्या का वर्णन किया गया है, ठीक है। इसी के साथ ऋतुचर्या का विस्तृत विवरण उत्पन्न है ayurveda में। कहा गया है कि जो लोग अपने जीवन आरोग्य के साथ बिताने चाहते हैं वह नित्य सुबह उठकर दिनचर्या और रात्रिचर्या व ऋतुचर्या का वर्णित आहार नियमों का पालन करें।
तीसरा पॉइंट देखा जाए तो निसर्गोपचार में प्राकृतिक आहार को विशेष महत्व दिया गया है और ऐसी ही कल्पना पथ्य आहार के रूप में ayurveda में मिलती है। तो प्राकृतिक आहार या पथ्य आहार कल्पना, सो ये भी माना गया है। naturopathy में बताया कि उपवास चिकित्सा ayurveda में लंघन के साथ कुछ समानताएं रखती है, ठीक, तो समानता लंघन के साथ। फिर इसके साथ अथर्ववेद ayurveda का उपवेद है तथा प्राकृतिक चिकित्सा का उद्भव भी वेदों से ही माना गया है। तो उत्पत्ति भी अगर देखी जाए तो वेदों से ही दोनों की मानी गई है, ठीक है। अतः यह मानना उचित है कि निसर्गोपचार जो है वो ayurveda की ही शाखा है जिसका विस्तार प्राकृतिक चिकित्सकों ने अलग अलग चिकित्सा पद्धति के रूप में किया है। सो ये हो गया ayurveda व निसर्गोपचार में संबंध। फिर देखते हैं इसके बाद वर्तमान काल में निसर्गोपचार का महत्व, मतलब कि नॉर्मल टाइम में आज के समय में निसर्गोपचार का क्या इम्पोर्टेंस है। तो वर्तमान काल में निसर्गोपचार का महत्व जानने से पहले हमें यह सोचना चाहिए कि वर्तमान में हम किन परिस्थितियों में जीवन यापन कर रहे हैं। क्या हमारा जीवन प्राकृतिक नियमों पर चल रहा है, जो कि बिल्कुल नहीं चल रहा है। हम बिना सोचे विचारे अपनी प्रकृति से दूर होते जा रहे हैं। जीवन में कितनी अनियमितता है, कहीं सभी सुख सुविधाएं हैं पर प्रकृति के पास जाने का समय नहीं है, और कहीं कुछ नहीं है, प्रकृति की गोद है पर भोजन के लिए धन नहीं है। प्रकृति की गोद भी प्रदूषित जल या वायु से भर गई है। ऐसी विकराल परिस्थिति में रोग बहुत आराम से मानव शरीर को अपना घर बना रहे हैं और यह स्थिति दर्शा रही है कि मानव जीवन शैली व स्वस्थ संकट में है। अब मानव को प्रकृति की ओर लौटना होगा और अपने पर्यावरण की रक्षा अपने खुद के स्वास्थ्य के लिए करनी होगी। ऐसे समय में निसर्गोपचार या प्राकृतिक चिकित्सा एक ऐसी पद्धति है जो पूरी मानव जाति के लिए ईश्वरीय वरदान प्राप्त करती है। सृष्टि व मानव का संबंध मानव की उत्पत्ति के समय से है। प्रकृति से ही मानव को जीवन यापन के लिए आवश्यक वस्तुएं प्राप्त होती हैं। प्रकृति मानव की जननी है और जननी के सदृश ही मानव की सभी आवश्यकताओं की पूर्ति बिना किसी दुष्परिणाम के सदियों से करती आ रही है। परंतु आज के समय में मानव प्रकृति से निरंतर दूर होता जा रहा है, परत चढ़ती जा रही है और जो निरंतर उसके शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य का पतन का कारण बन रही है। व्यक्ति का रहन सहन, खान पान, आचार विचार सभी कुछ अनियमित व अप्रक अप्राकृतिक हो गया है। प्राकृतिक चिकित्सा एक ऐसी चिकित्सा पद्धति है जिसमें प्राकृतिक साधनों का उपयोग किया जाता है तथा इस पद्धति के अनुसार मानव शरीर प्राकृतिक तत्वों अर्थात पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि व आकाश से बना है। इन तत्वों में असंतुलन हो जाने से व्याधि उत्पन्न हो जाती है और इनमें संतुलन बनाए रखने का प्राकृतिक चिकित्सा ही एकमात्र उपाय है। प्राकृतिक चिकित्सा में शरीर के विजातीय तत्वों को बाहर निकालकर शरीर की जीवनी शक्ति का विकास कर रोगों को जड़ से भी नष्ट किया जा सकता है।
और कृत्रिमता मतलब कि आज के समय में भरे वर्तमान युग में यह प्रकृति की ओर लौटने का सरल व सबसे सुगम उपाय माना जाता है। ठीक, सो ये वीडियो लेक्चर भी यहीं ख़त्म होता है। आई होप आपको वीडियो समझ में आई होगी, पसंद आएगी। अगर आपको किसी प्रकार का कोई कन्फ्यूजन हुआ है लेक्चर के दौरान तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या आप हमें फेसबुक और Instagram पे भी डायरेक्ट मैसेज करके पूछ सकते हैं। फेसबुक और Instagram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को में शेयर करें। And thank you so much for watching.